मेरा नाम है Ankit Sahu और आप लोगों का welcome है मेरे यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज मैं वीडियो बना रहा हूँ Chinese New Year के ऊपर। सो, ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर आप लोग इंपोर्ट करते हैं चाइना से, सो अभी आपको थोड़ा सा इस पर ध्यान देना है। देखिए, चाइना का जो न्यू ईयर है वो ट्वेल्थ फरवरी को है। सो नॉर्मली चाइना में क्या होता है, एक ऑलमोस्ट अगर आप कह सकते हैं ट्वेंटी डेज़ के लिए सारी मैन्युफैक्चरिंग, सारी कंपनीज, ट्रांसपोर्टेशन, कुरियर कंपनीज, सारी चीज़ें बंद रहेंगी। तो ये लोग एक लंबे हॉलीडे पे जाते हैं। तो अभी बारह फरवरी से है, सो आप ऐसा मान सकते हैं कि पूरे फरवरी मंथ ये क्लोज़ रहेगा, पूरा चाइना जो है वो क्लोज रहेगा। सो अगर आपने ऑलरेडी कुछ पेमेंट्स कर रखी हैं इंपोर्ट करने के लिए, तो आप पुश करिए कि विद इन ट्वेंटी फिफ्थ ट्वेंटी सिक्स से पहले आपका शिपमेंट जो भी है, बाय एयर है या बाय सी है, वो आपका वहाँ से निकल जाए। नहीं तो फिर एक महीने का डिले रहेगा। और अभी आप कोई नेगोशिएशन कर रहे हैं तो उसमें भी आपको ध्यान रखना है कि अब जो है एक मंथ बाद ही आपके शिपमेंट्स जो भी है वहाँ से चलेंगे। तो सो ये एक नॉर्मल सिनेरियो है, एवरी ईयर चाइना जो है एक महीने के लिए बंद रहता है, सब लोग वहाँ पे हॉलीडे पे चले जाएंगे अभी। सो, इसका आपको ध्यान रखना है। मेरे पास काफ़ी टाइम से कुछ क्वेरीज आ रही हैं कि सर चाइना से इंपोर्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इंपोर्ट वहाँ से बंद हो गया है। तो देखिए, इंपोर्ट कभी भी ऑफिशियली चाइना से बंद नहीं हुआ है, इंपोर्ट रेगुलर चल रहा है। देखिए, अभी करंट में इंपोर्ट में क्या चैलेंजेस आ रहे हैं वहाँ से, क्योंकि कोविड के वजह से जो नॉर्मल फ्लाइट्स हैं वो बंद है, इंटरनेशनल फ्लाइट्स जो हैं वो बंद है, बहुत लिमिटेड कार्गो फ्लाइट्स चल रही हैं। तो उस वजह से शिपमेंट कॉस्ट जो है वो बड़ा ज़्यादा हो गया है। एयर के अगर मैं बात करूँ तो शिपमेंट जो है बाय एयर ये almost two to three times हो चुका है शिपमेंट कॉस्ट। प्लस अगर आप ओशन शिपिंग की बात करते हैं तो वहाँ पे हमारे पास कंटेनर्स नहीं है, क्योंकि Export Import जो है पूरी तरह से ब्लॉक हो गया था। जो वहाँ से कंटेनर्स आते हैं वही रिटर्न जाते हैं यहाँ से, तो इस वजह से कंटेनर्स का भी शॉर्टेज हो चुका है। तो ये दो प्रॉब्लम्स है जिस वजह से कॉस्टिंग थोड़ी ज़्यादा आ रही है और इस वजह से थोड़ा डिले हो रहा है। प्लस जो चाइना इंडिया वॉर का सिचुएशन बना हुआ है उस वजह से भी आपके जो कस्टम क्लियरेंस है वो डिले हो रहे हैं। सो वो एक रीज़न है, बट ऑफिशियली कभी भी इंपोर्ट जो है वो बंद नहीं हुआ है चाइना से। बस यही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मुझे आपको देनी थी, क्योंकि मेरे पास अभी से जो मेरे स्टूडेंट्स हैं उनकी मेल्स आना चालू हो गई है कि सर हमने ऑलरेडी पेमेंट कर दिया है, अब जो वो कह रहा है सप्लायर कि वो एक मंथ बाद शिपमेंट होगा, क्योंकि अभी मैन्युफैक्चरिंग सब कुछ बंद हो जाएगा। सो वहाँ पे अब आपको एक महीने बाद ही सारी चीज़ें आएंगी। तो इस वजह से आ, कुछ चीज़ें स्टॉक आउट भी हो जाएंगी जो लोग रेगुलर इंपोर्ट करते हैं चाइना से। सो ऑलरेडी उन लोगों ने इंपोर्ट कर लिया होगा। जैसे मैं भी इंपोर्ट करता हूँ चाइना से, तो वो ऑलरेडी मेरा शिपमेंट जो है वो एक हफ्ते पहले यहाँ डिलीवर हो चुका है। सो वो इसके अकॉर्डिंग ही आपको प्लानिंग करनी होती है एवरी ईयर। सो अब जो आएंगे शिपमेंट्स वो फरवरी के बाद आ, मार्च में वहाँ पे चालू होगा, तो फिर वो मैन्युफैक्चरिंग में टाइम लगेगा, तो नॉर्मली फिर अप्रैल तक सारे शिपमेंट्स वहाँ से आ पाएंगे। सो उस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। सेकेंडली, आप लोग अगर इंटरेस्टेड हैं export import EcommerceExport की Online training ज्वाइन करने के लिए, तो आप नीचे दिए गए नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरी वेबसाइट AnkitSahu.com visit कर सकते हैं, वहाँ पे कंप्लीट कोर्स सिलेबस हमने डाला हुआ है, कॉन्टैक्ट डिटेल्स डाले हुए हैं, फ़ी स्ट्रक्चर डाला हुआ है। आप वो डिटेल्स देख के जो भी नेक्स्ट अपकमिंग बैच है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप लोग अपना IEC Code register करवाना चाहते हैं या उसको अमेंड करवाना चाहते हैं तो हमने रिसेंटली ये सर्विस भी लॉन्च करी है, आप उसके लिए भी सेम नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसी तरह regular export import e commerce export की इंफॉर्मेशन के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, तो बेल आइकन को आप दबा दीजिए तो आपके पास रेगुलर नोटिफिकेशन आते रहेंगे। तो चलो फ्रेंड्स, बस यही इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी। ये वीडियो यहाँ मैं क्लोज करता हूँ। Okay, bye bye.